Love Mechanics के पिछले एपिसोड में हमने देखा वी को पता चल जाता है कि प्लॉय उस पर चीट कर रही है और मार्क उसे कंफर्ट करने आता है। मार्क उसके रूम में होता है, वो मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर रहा होता है। वी आता है और कहता है, मुझे करने दो, और वो मॉइस्चराइज़र अप्लाई करता है। वी मार्क की फिंगर्स किस करता है और कहता है, इसकी स्मेल तो बहुत अच्छी है। वो उसे फिर से किस करता है। मार्क उसका हाथ लेके कहता है, तुम यहाँ काफ़ी नाइट से हो, ये प्रॉब्लम नहीं होगी? वी कहता है, तुमने मुझे नहीं कहा था कि मैं जब तुम्हारे साथ हूँ तो उसके बारे में नहीं सोचने का। वो लोग सोने जाते हैं। मार्क बेड पे सोता है और वी सोफ़ा पे सोता है। वी सोफ़ा पे कंफर्टेबली सो नहीं पा रहा होता। मार्क कहता है, तुम सोफ़ा पे सोओगे तो तुम्हें बैक पेन नहीं होगा? वी कहता है, अगर मैं कहूँ कि होगा तो क्या तुम मुझे बेड पे सोने दोगे? मार्क कहता है, अगर सिर्फ सोने का है तो। वी उसके पास आता है और कहता है, क्यों, तुम किससे डर रहे हो? मार्क कहता है, मैं डर नहीं रहा, पर तुम्हारे जैसा कोई, तुम कुछ नहीं कर सकते अगर मैं ड्रंक नहीं होता तो। वो लोग स्माइल करते हैं। वी कहता है, पर अभी तो तुम ड्रंक नहीं हो। वो उसे किस करने को लीन करता है, पर मार्क लास्ट सेकंड पे टर्न होता है और कहता है, सो जाओ। वी पूछता है, मैं कहाँ पे सो? मार्क उसके बाजू में जगह को पॉइंट करता है और कहता है, यहाँ पे। वी कहता है, मैं इतनी छोटी जगह में सो? मार्क कहता है, नहीं तो सोफा पे सो जाओ। वी कहता है, डैम, सोफा पे भी इससे ज़्यादा जगह होती है, पर वो मार्क के बाजू में सो जाता है। मार्क उसे गुड नाइट कहता है। वी कहता है, क्या मैं तुम्हें स्पून करूं? मार्क कहता है, तुम सिर्फ उतना ही कर सकते हो। अगले दिन मार्क जागता है। वी ब्रेकफास्ट लेके आता है। मार्क ब्रेकफास्ट को देख के पूछता है, ये मैं खा सकूंगा? वी कहता है, हे, मैं एक एक्स सोमतम शेफ का सन हूँ। और वी मार्क को खिलाता है और पूछता है कि है ना अच्छा? मार्क कहता है, वेल ठीक है। वी कहता है, अगली बार तुम मेरे लिए कुक करना। मार्क कहता है, तुम्हें लगता है मैं कुक कर सकता हूँ? वी कहता है, इंस्टेंट नूडल्स बना देना। मार्क कहता है, दुनिया में कोई भी इंस्टेंट नूडल्स तो बना सकता है। वी कहता है, पर उनके बनाए हुए इंस्टेंट नूडल्स तुम्हारे बनाए हुए जैसे नहीं होंगे। मार्क ब्लश करता है। वी को प्लॉय का फोन आता है। प्लॉय उसे पूछती है कि तुम कहाँ हो बेब? वी कहता है, मैं अभी न्यू के डॉम में हूँ। मार्क के सुन के डिसअपॉइंट हो जाता है। मार्क और वी साथ में यूनिवर्सिटी पे आते हैं। वी के फ्रेंड्स उन्हें टीज करते हैं। वी कहता है, इसमें अजीब क्या है, हम एक ही डॉम में रहते हैं। एक फ्रेंड कहता है कि वैसे तो अजीब नहीं होता अगर मार्क ने ये पोस्ट नहीं किया होता। वी मार्क की तरफ देखता है। न्यू कहता है, अगर तुम अपसेट हो या कुछ हो मार्क, तुम मुझे बता सकते हो। मार्क कहता है, ऐसा कुछ नहीं है, मैं सिर्फ एक सीरीज से अटैच हो गया था कल रात। वी का फ्रेंड पूछता है, तुम कोई सीरीज से कल रात अटैच हो गए और तुमने पोस्ट आज सुबह की? yinwar कहती है, मेरे छोटे भाई को परेशान मत करो। वो फिर मार्क को पूछती है, मैंने जो सीरीज रेकमेंड की थी वही देखी? मार्क कहता है, हाँ। मार्क क्लास में जाता है। veemark की पोस्ट पढ़ता है। उस पर लिखा होता है, हेल में अडल्ट्री की पनिशमेंट ज़्यादा पेनफुल होती है। मार्क और उसके फ्रेंड्स लाइब्रेरी में होते हैं। उसके फ्रेंड्स बातें करते हैं और वहाँ से जाते हैं। वी आता है, कहता है, क्या तुम्हें कोई स्टडी बडी चाहिए? मार्क कहता है, हाँ। वी पूछता है, एक बडी से ज़्यादा कुछ हो तो? मार्क कहता है, जैसे तुम्हारी प्लॉय है वैसे। वी कहता है, वेल प्लॉय यूजुअली अपने फ्रेंड्स के साथ पढ़ती है एग्ज़ाम के टाइम पे और मैं बार के साथ पढ़ता हूँ, पर मुझे लगता है कि बार अभी अपने बॉयफ्रेंड के साथ पढ़ रहा होगा, मुझे भी उसके जैसा करना है। मार्क कहता है, तुम्हारा बॉयफ्रेंड कौन है? वी कहता है, प्लीज़ मार्क, मुझे तुम्हारी डोम में स्टडी करने दो। वो क्यूट स्माइल देता है। मार्क पूछता है, तुम्हें लगता है कि तुम्हारी स्माइल की वजह से मैं फोल्ड कर दूंगा? वो लोग साथ में स्टडी करते हैं, खाना खाते हैं। वो लोग पूरा दिन गेम्स खेलते हैं और रात को भगवान को प्रे करने आते हैं कि भगवान प्लीज़ हमें पास करा देना। मार्क पूछता है, ये काम करेगा? वी कहता है, ऑफ कोर्स, मैंने इसी से तो अपना थर्ड ईयर सर्वाइव किया था। वी के फ्रेंड्स आते हैं और वो कहते हैं, अरे वी, तुम यहाँ प्रे करने आए हो? वी कहता है, मैं तो सिर्फ इसके साथ आया। वो कहते हैं, अगली बार हमें सिर्फ बता देना कि तुम आए हो। वो सब मिलके प्रे करते हैं। वी ग्रुप से अलग होता है। बाहर आके कहता है, तुम्हारी आंखें बाहर आ गई हैं। वी कहता है, तुम क्या बात कर रहे हो? बाहर कहता है, कुछ नहीं, मैं सिर्फ तुम्हें टीज कर रहा हूँ। वो पूछता है, प्लॉय का क्या हुआ, कैसी ये चीज़ है? वी कहता है, वो अपने फ्रेंड्स के साथ डॉम्स में स्टडी कर रही हैं, सो उसको मिलने का चांस मुझे नहीं मिला। बार कहता है, तुम लोग जितनी जल्दी बात करोगे उतना अच्छा होगा। अगर तुम चीज़ों को लंबे टाइम तक रहने दोगे तो ये किसी के लिए भी अच्छा नहीं होगा। मार्क और veemark के रूम में होते हैं। वी सो नहीं पा रहा होता। मार्क पूछता है, नींद नहीं आ रही? वी सिर्फ हम करता है। मार्क कहता है, एग्ज़ाम के बाद तुम अपने रेगुलर रूम में सोओगे ना? वी कहता है, अगर ये मेरा आखिरी दिन है और मुझे नींद नहीं आ रही, मुझे कुछ और करना है। मार्क कहता है, सपना देखते रहो। वी कहता है, मैं वेट कर सकता हूँ जब तक तुम सो जाओ। मार्क कहता है, मैं तुम्हारे पहले नहीं सोने वाला। वी कहता है, तुम हमेशा स्नोर करते हो। मार्क कहता है, मैं नहीं स्नोर करता। सीन कट होता है। मार्क सो रहा होता है और स्नोर कर रहा होता है। वी उसे देख के स्माइल करता है। वो उसे लिप्स पर किस करने जाता है पर वो नहीं करता और उसके फोरहेड पे किस करता है। मार्क स्माइल करता है, तो तुम सच में ब्रेव नहीं हो।
वी कहता है, ये इसलिए है क्योंकि तुम एक्ट नहीं कर सकते। मार्क हंसता है। वी कहता है, अब मैंने नहीं किया क्योंकि मुझे पहले चीज़ें क्लियर करनी है। मार्क कहता है, तुम क्या कहना चाहते हो? वी कहता है, एग्ज़ाम के बाद मैं प्लॉय से ब्रेकअप करने वाला हूँ। मुझे पता है कि मैं शायद ये थोड़ा लेट बोल रहा हूँ, पर प्लीज़ मेरे लिए वेट करो। मार्क स्माइल करता है और कहता है, हम्म, मैं तुम्हारे लिए वेट करूँगा, तो अब जल्दी करो। उनके एग्ज़ाम्स ख़त्म होती हैं। मार्क के दोस्त बाहर आके कहते हैं, क्यों ना हम सेलिब्रेट करें। मार्क कहता है, मैं नहीं आ सकता, बाय, और वो चला जाता है। वी प्लॉय का कैफ़े में वेट कर रहा होता है। वी प्लॉय को फ़ोन करता है और पूछता है कि तुम कहाँ पे हो। प्लॉय हॉस्पिटल में होती है। वी उसे विजिट करने जाता है। वी प्लॉय की मॉम को फ़ोन करता है और एक्सप्लेन करता है कि वो उसके फ्रेंड के साथ कार में थी जब एक्सीडेंट हुआ। अब वो डेंजर से बाहर है, पर वो अभी भी अनकॉन्शियस है। मैं आपको कॉल करूँगा जब कोई अपडेट होगा। और वो गुड बाय कहता है। वो मार्क को मैसेज करने ही वाला होता है, पर उसके फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो जाती है। अगला दिन होता है, मार्क जागता है। वो वी को कॉल करता है, पर वी का फ़ोन स्विच ऑफ होता है। मार्क उसके फ्रेंड्स के साथ हैंग आउट कर रहा होता है। उतने में वी के फ्रेंड्स आते हैं। वो पूछते हैं कि तुम लोग को ब्रेक नहीं मिला एग्ज़ाम के बाद। मार्क के फ्रेंड उसे एक्सप्लेन करते हैं कि हमें एक रिपोर्ट ख़त्म करना है। अच्छा है कि आप यहाँ हैं, क्या आप मेरी हेल्प कर सकते हैं? न्यू प्रॉब्लम को देखता है। वो कहता है, ये सब्जेक्ट में तो वी एक्सपर्ट है, बुरा है कि वो यहाँ पे नहीं है। मार्क पूछता है, वी कहाँ पे है? न्यू कहता है कि वी की गर्लफ्रेंड का कार एक्सीडेंट हुआ और वो हॉस्पिटल में ही था। एक फ्रेंड कहता है, प्लॉय आज जाग गई, वो लोग आज हॉस्पिटल से वापस आएंगे। वी प्लॉय के हॉस्पिटल रूम में होता है। वो उसे कहता है, मैंने तुम्हारी मॉम से बात की, वो जल्दी यहाँ पे आ जाएगी। प्लॉय पूछती है, मेरे साथ जो था उसका? वी कहता है, वो आदमी जो तुम्हें ड्राइव कर रहा था वो ठीक है, वो वापस घर जल्दी जाएगा, वो अगले रूम में है। क्या तुम उसे विजिट करना चाहती हो प्लॉय? प्लॉय कुछ नहीं कहती है। वी समझ जाता है और वो कहता है, एक्चुअली मुझे थोड़े टाइम से पता है। प्लॉय कहती है, आई एम सॉरी, मैंने तुम्हें दुख पहुंचाया नहीं, आई एम सॉरी। वी कहता है, रो मत, मैंने कुछ नहीं कहा। वी और प्लॉय प्लॉय के डॉम में आते हैं। वी कहता है, मैंने तुम्हारी मेडिसिन अरेंज कर दी हैं और ये तुम्हारा डिनर है, डिनर खाना मत भूलना, नहीं तो तुम हील नहीं कर पाओगी। वेल, अगर तुम्हें इमरजेंसी हो तो मुझे कॉल करना। वी जा रहा होता है पर प्लॉय उसे रोकती है। वी वापस आता है। प्लॉय पूछती है, क्या तुम जा रहे हो? वी ऑलमोस्ट रोने वाला होता है। वो कहता है, हम यहाँ काफ़ी टाइम तक नहीं थे, तुम्हारा रूम ऐसे स्मेल क्यों कर रहा है? वो विंडोज़ खोलता है और बालकनी पे जाता है। प्लॉय उसके साइड पे आती है। प्लॉय कहती है, उसका नाम टोन है, वो मेरी फैकल्टी में सीनियर है, उसे पता था कि मेरा एक बॉयफ्रेंड है, पर वो तो भी मुझे परसू कर रहा था। वी कहता है, और तुमने तो भी उससे बात की? प्लॉय कहती है, वो उसे पता था कि लड़कियों का ध्यान कैसे रखते हैं। वो मुझे नई नई जगह पे ले गया, ऐसी जगह पे जहाँ मैं नहीं गई थी। वी कहता है, और उसने तुम्हारे लिए नई नई चीज़ें बाय की, वो चीज़ें जो मैं अफोर्ड नहीं कर सकता। प्लॉय कहती है, पहले तो मैं सिर्फ उसके साथ खेलने वाली थी, पर इवेंचुअली मैं वो सेंटेंस कंप्लीट नहीं कर पाती है तो वी उसकी जगह पे कहता है, उसके बारे में तुम्हें फीलिंग्स है। प्लॉय कुछ नहीं कहती है। वी कहता है, कब से? प्लॉय कहती है, दो महीने से। फर्स्ट एपिसोड का फ्लैशबैक आता है जब वी ने प्लॉय को फ़ोन किया था कि वो आज उसके डॉम नहीं आ सकेगा। प्लॉय और वी का कॉल ख़त्म होता है। प्लॉय को तो उनका मैसेज आता है, वो उसे फ़ोन करती है। वो लोग फ्लर्ट करते हैं। तॉन कहता है कि मुझे नींद नहीं आ रही है, मैं चाहता हूँ कि कोई मेरे साथ बैठ के बात करे। प्लॉय कहती है, इतनी रात गए कौन सी जगह ओपन होगी? तॉन कहता है, तुम्हें पता है कि मेरा रूम तुम्हारे लिए हमेशा ओपन होता है। प्लॉय कहती है, आप क्या कह रहे हैं पीतॉन, मेरा सेलफोन सिग्नल तो बहुत वीक है, मैं आपको सुन नहीं पा रही हूँ। टॉन कहता है, ऐसा करता हूँ कि मैं तुम्हें पिकअप करने आता हूँ, हम तुम्हारा नए सेलफोन की बात करेंगे, क्या लगता है तुम्हें? प्लॉय कहती है, पर वी वो मेरे साथ सीरियस नहीं था, वो बाकी सब लड़कियों के साथ भी हैंग आउट करता था। वी कहता है, तुम्हें कैसे पता? प्लॉय कहती है, तुम्हें समझ नहीं आ रहा वी, वो मेरे लिए केयर नहीं करता था। ये कंडीशन में मैं भी थी, अगर वो मेरे लिए केयर करता तो अब तक उसने पूछ लिया होता कि मैं कैसी हूँ। वी कहता है, तुम अभी भी चाहती हो कि वो तुम्हें कांटेक्ट करे? प्लॉय कहती है, नहीं, तुम इसे ऐसे मत समझो, जो मैं कहना चाहती हूँ वो ये है कि इसकी वजह से मुझे रियलाइज़ हुआ कि मेरे साथ सिर्फ तुम ही स्टैंड करते हो। प्लॉय उसे हग करती है, we I am sorry, please मेरे साथ ब्रेकअप मत करो, I am sorry. We रो रहा होता है और वो देखता है कि मार्क उसे देख रहा है। वी प्लॉय और मार्क के बीच में फंसा हुआ होता है। वी प्लॉय का ध्यान रखता है, वो उसे उसकी बाइक पे स्कूल ले जाता है जैसे वो मार्क को ले जाता था। वो उसे मॉइस्चराइज़र लगाने में हेल्प करता है जैसे वो मार्क को करता था। और हमें ये इंटरकट सीन्स दिखते हैं वी और मार्क के। प्लॉय सो रही होती है, वी बेड से चला जाता है। उतने में प्लॉय को मैसेज आता है। प्लॉय मैसेज देखती है तो उनने लिखा होता है, क्या मैं तुम्हें कॉल कर सकता हूँ? प्लॉय फ़ोन रख देती है और वापस सो जाती है। वी बेड पे वापस आता है और सो जाता है। पॉन, ली और न्यू हैंग आउट कर रहे होते हैं। पॉन कहता है, अकेले अजीब लगता है, क्यों ना हम वी को भी इनवाइट करें। ली कहता है, गधे, उसे उसकी गर्लफ्रेंड का ध्यान रखना है। न्यू देखता है कि मार्क अकेला बैठा है। वो उसके फ्रेंड्स को छोड़ के मार्क के पास जाता है और उसे पूछता है, तुम्हें कुछ बॉदर कर रहा है?
मार्क कहता है, कुछ नहीं, मुझे सिर्फ अकेले सेलिब्रेट करना है। न्यू पूछता है, सेलिब्रेट? तुम हैप्पी नहीं लग रहे हो मार्क। मार्क कहता है, मैं किसी और के लिए सेलिब्रेट कर रहा हूँ, वो अभी हैप्पी होगा। न्यू कहता है, तो तुम एंजॉय करो, मैं तुम्हें घर छोड़ दूंगा। वी प्लॉय के रूम में होता है, दरवाजे पे नॉक आता है। वी दरवाज़ा खोलता है, वो तॉन होता है। वी कहता है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तॉन कहता है, मुझे पता है कि मुझे यहाँ नहीं होना चाहिए, पर मुझे प्लॉय के साथ बात करनी है। प्लॉय बाहर आती है, वो तॉन को कहती है, तुम्हें जाना चाहिए, तुम्हारे साथ मुझे बात नहीं करनी है। तॉन कहता है, प्लॉय आई एम सॉरी, मेरा फॉल्ट था, हमें ऐसे अलग रहने से मुझे रियलाइज़ हुआ कि हम एक दूसरे को कितना लव करते हैं, तुम कोई और लड़की नहीं हो मेरे लिए। वी उसे इंटरप्ट करता है, तुम्हें क्या चाहिए? तॉन कहता है, मैं सिर्फ चाहता हूँ कि प्लॉय उसे चूज़ करे जिसे वो सच में चाहती है। प्लॉय कहती है, तुम प्लीज़ चले जाओ। वी कहता है, प्लॉय तुम इसके साथ सब क्लियर कर लो, जब हो जाए तब मुझे बता देना। तोन कहता है, Ploy I am sorry. We balcony पे जाता है, वो सोच रहा होता है कि प्लॉय और तोन क्या बात करेंगे। वो पैनिक करता है। उतने में वो देखता है कि मार्क न्यू को उसके रूम में लाया है। मार्क न्यू के साथ फ्लर्ट कर रहा होता है और उतने में उसकी आंखें वी पे पड़ती हैं। वो नर्वस हो जाता है और न्यू को कहता है, यहाँ पे मॉस्किटोज हैं, चलो हम अंदर जाते हैं। वी रूम के अंदर देखता है तो तोन और प्लॉय हग कर रहे होते हैं। मार्क न्यू को पानी देता है और कहता है, राइड के लिए थैंक यू, पर आपको घर जाना चाहिए, लेट हो चुका है और ये डेंजरस हो सकता है। न्यू फ्लर्ट करता है कि मैंने आज बहुत जल्दी खा लिया और मुझे अब भूख लगी है, क्या तुम्हारे पास खाने के लिए कुछ है तुम्हारे फ्रिज में? मार्क फ्रिज चेक करता है, नहीं कुछ नहीं है, मैंने ग्रोसरी शॉपिंग नहीं की है। न्यू एक पैकेट निकालता है और कहता है मैं ये इंस्टेंट नूडल्स खा लूँगा। मार्क उसके हाथ में से वो ले लेता है और कहता है, नहीं तुम नहीं खा सकते। मार्क कहता है, सॉरी, मुझे ये अपने आप के लिए है। न्यू कहता है, ओके, मुझे लगता है मुझे घर जाना चाहिए, बाद में मिलते हैं। और न्यू चला जाता है। वी और प्लॉय प्लॉय के रूम में होते हैं। प्लॉय सॉरी कहती है। वी कहता है, तुम्हें पता है एक्सीडेंट के बाद से तुम बहुत ही सॉरी कह रही हो, इसलिए मुझे लगता है कि तुम यहाँ सिर्फ इसलिए हो क्योंकि तुम गिल्टी फील कर रही हो। प्लॉय फिर से सॉरी कहती है। वी कहता है, अब जब तुम्हें पता है कि टॉन तुम्हारे बारे में सीरियस है, मैं तुम्हें एक और चांस देना चाहूँगा डिसाइड करने का। लव में राइट या रॉन्ग नहीं होता, इंपॉर्टेंट चीज़ है तुम अपने हार्ट से झूठ मत कहो। कौन है जिसको तुम लव करती हो प्लॉय, वी और टॉन के बीच में? प्लॉय कहती है, वी क्या हम एक ब्रेक ले सकते हैं? मुझे अपने आप के साथ रहना होगा, मेरी ट्रू फीलिंग्स क्लियरली देखने के लिए। I am sorry. We कहता है, हाँ प्लॉय। वी प्लॉय के रूम में से मूव आउट करता है। वी उसके रूम से एग्जिट हो ही रहा होता है, तब वो टर्न होता है। उसने जो प्लॉय के लिए परफ्यूम खरीदा था वो बॉटल टूट जाती है। प्लॉय कहती है, तुम जाओ वी, मैं ये क्लीन अप कर दूंगी। वी कहता है, मैं जा रहा हूँ। प्लॉय कहती है, वी I am sorry. We कहता है, हाँ प्लॉय इट्स ओके. वी की मॉम उसके डोर पे नॉक करती है और कहती है, तुम्हें कुछ खा लेना चाहिए, लंच टाइम हो चुका है। वी का भाई कहता है कि उसे भूल जाओ मॉम, उसे खाना होगा तो वो आएगा। उसकी मॉम कहती है, मैंने तुम्हारा फेवरेट फ़ूड बनाया है, तुम्हें भूख लगे तब आ जाना। रात होती है, वी ड्रिंक कर रहा होता है। उसका भाई यू आके कहता है, तुमने प्लॉय से ब्रेकअप कर लिया? वी कहता है, यू उसे ब्रेक चाहिए। यू कहता है, तो मूव ऑन कर लो। वी कहता है, पर कोई नहीं है। यू कहता है, क्या? वी को वॉमिट आती है। वी कहता है, यू उन्होंने मुझे छोड़ दिया है, अब कोई नहीं रहा, मेरे लिए यहाँ पे कोई नहीं है। यू कहता है, ऐसा तुमने किसने कहा? क्या तुम ये नहीं सोच रहे हो कि इतनी सारी बियर्स फ्रिज में कैसे हैं? मॉम ने मुझे कहा कि तुम्हारे लिए बाय करूँ मैं, और ये टॉयलेट मैं क्लीन करने वाला हूँ। ऐसा मत कहो कि तुम्हारे पास कोई नहीं है, तुम्हारे पास तुम्हारी फैमिली अभी है। यू वी को हग करता है। वो कहता है, सब ठीक हो जाएगा। यीवा वी को कह रही होती है, वी तुम उसके साथ ब्रेकअप क्यों नहीं कर लेते? तुम्हें ये सब इतना ड्रैग आउट करने की क्या ज़रूरत है? बार कहता है, वेल उसने ही तो ये पूछा, वी के पास चॉइस क्या है? वी कहता है, मुझे लगता है इसमें मेरा भी फॉल्ट है। न्यू कहता है, पॉजिटिवली सोचो, प्लॉय वापस भी आ सकती है और तुम्हें पहले से ज़्यादा लव कर सकती है। यह कहती है, एक तुम में सेंट है, दूसरा एक ऑप्टिमिस्ट है, मुझे तुम लोगों के साथ तो बात ही नहीं करनी है। न्यू कहता है, ये सब छोड़ो, हम इसे कंफर्ट करते हैं, मेरी ट्रीट। वो लोग वी को चीयर करने ड्रिंकिंग ले जाते हैं। युवा देखती है कि मार्क और उसके फ्रेंड्स आए हैं। युवा उनको इनवाइट करती है, वो सब उनके साथ बैठने आते हैं। मार्क न्यू के बाजू में बैठता है, न्यू उसको सर्व करता है और उनके फ्रेंड्स उसे चढ़ाते हैं। वी एक पूरा ग्लास ड्रिंक कर जाता है। न्यू मार्क के साथ फ्लर्ट करता है। वी दूसरा ग्लास खत्म कर देता है। वी वॉशरूम में से निकल रहा होता है और मार्क उसे मिलता है। वो दोनों कुछ कहना चाहते हैं पर कह नहीं पाते। वी को वॉमिट आती है। वी अगली सुबह मार्क के रूम में जागता है। मार्क एक्सप्लेन करता है, तुम बाथरूम में ही सो गए थे तो मैंने तुम्हारी फ्रेंड्स को कहा कि तो वो तुम्हें इधर ले आए, तुम्हारे पुराने कपड़े यहाँ पे पड़े थे तो मैंने तुम्हें चेंज करवा दिया। वी कहता है, I am sorry, मुझे तुम्हें बॉदर नहीं करना था, मैं जा रहा हूँ। मार्क उसका शर्ट पकड़ लेता है। वो उसे कहता है, तुम्हें वापस आने में इतना टाइम क्यों लगा? तुमने मुझे वेट करने का कहा था। वी कहता है, न्यू का क्या? मार्क कहता है, उस दिन मैं ड्रंक था और उसने मुझे राइड दी थी। वी कहता है, तुम सच में मेरा वेट कर रहे हो? मार्क कहता है, तुम मुझे क्या समझते हो? वी कहता है, क्या मैं सच में तुम्हारे पास वापस आ सकता हूँ? मार्क कहता है, क्या तुम अभी किसी के साथ हो? वी उसे हग करता है। मार्क कहता है, जब मैं हर्ट था तुमने मेरी केयर की थी, इस बार मुझे तुम्हारी केयर करने दो। और यहाँ पे Love Mechanics episode 4 ख़त्म होता है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। ये वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपको अगले वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय।